OLL में अब तक हमने काफ़ी सारे केसेस देख लिए हैं। नेक्स्ट कैटेगरी जो हम देखने वाले हैं वो है पी शेप्ड। तो इसमें इस तरीके से ये पी बना हुआ है, आपको दिख रहा है। और अगर आप इसको किसी और तरीके से भी समझना चाहो तो ये हो सकता है, जो हमारी ये वाली शेप नहीं थी जो अभी हमने पीछे देखा था ऑकवर्ड शेप, उसमें क्या साइन था कि जो हमारी स्मॉल लाइटनिंग बोल्ट शेप होती है उसमें यहाँ पे डॉट होती है। इसमें क्या होगा, स्मॉल लाइटनिंग बोल्ट के साथ यहाँ पे एक डॉट होगी, तो वो इस तरीके से पूरा पी बना रहा होगा, ठीक है। तो इसमें ये चार केसेस होते हैं। इन दोनों में क्या होता है, ये तीन तीन की लाइन होती है, ठीक है। और इन दोनों में क्या होता है, यहाँ पे दो की लाइन होती है। तो ये दोनों याद करने इससे मुश्किल है, लेकिन है वैसे आसानी, तो इन दोनों को हम बाद में देखेंगे, पहले इन दोनों को देख लेते हैं। इसको हम इसी तरीके से होल्ड करेंगे। जो हम इसको इस तरीके से होल्ड करेंगे कि ये जो पी आई है इस तरीके से बन रहा है और यहाँ पे है जो हमारी येलो लाइन है। तो इसका एल्गोरिथम बहुत ही सिंपल है याद करना। हम करेंगे एफ, उसके बाद इनवर्स सेक्सी और एफ प्राइम। अब आप इसके FingerTricks पे ध्यान देना, इस तरीके से करेंगे हम एफ हमारे थंब से, हमें कोई रीग्रिप करने की जरूरत नहीं है। हम इस तरीके से करेंगे F inverse sexy F prime. अब बात आते हैं इस पे, हम चाहें तो इसको इसी तरीके से होल्ड करें और इसका लेफ्टी वाला एल्गो लगाएं। हम क्या कर सकते हैं, इस तरीके से एफ प्राइम, उसके बाद लेफ्ट इनवर्स सेक्सी, मतलब जो हमने इनवर्स सेक्सी लगाया था उसका लेफ्टी वर्जन, और उसके बाद एफ, ठीक है, ये कर सकते हैं। लेकिन ये एल्गोरिथम ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो इसमें हम क्या करते हैं, इसको इस तरीके से होल्ड करते हैं, ठीक है। तो कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं। इसमें हम क्या करेंगे, इसको इस तरीके से होल्ड करेंगे कि ये लाइन हमारे सामने हो, उसके बाद ये एल्गोरिथम लगाते हैं। तो ये एल्गोरिथम याद करना वैसे है बहुत ही आसानी, कुछ ही मूव्स हैं, आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हो। जो पहला पार्ट है उसमें आपको करना है आर, यू और एफ का तीनों का प्राइम करना है, R prime, U prime, F prime. बहुत ही फिंगर ट्रिक फ्रेंडली है, इसको आप अपनी फिंगर ट्रिक्स में ही डालो। इस तरीके से कर लिया। उसके बाद अब जो नेक्स्ट पार्ट है वो आपको सिंपली आप इस तरीके से याद कर सकते हो कि पहले हमने ये वाला एफ ट्वेल्व पेयर लगाया, उसके बाद ये वाला ब्लॉक नीचे करके वापस इसे लगा दिया। इस तरीके से है ये एल्गोरिथम आप बहुत ही आसानी से याद कर सकते हो। इसकी फिंगर ट्रिक्स भी बहुत ही सिंपल है, तो ऐसा कोई स्पेशल सिखाने वाला नहीं है। हाँ, लेकिन एक चीज़ ध्यान दे सकते हो आप, इस तरीके से स्टार्टिंग के तीन FingerTricks तो ईजी हैं। अब जो हमें यू करना है वो उसको हम इस तरीके से इस फिंगर से करते हैं। ये फिंगर ट्रिक आपको देखनी चाहिए थी, इस तरीके से आई है, आप इसको बहुत ही फास्ट एग्जीक्यूट कर सकते हो। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट के दो केसेस पे, जो हैं ये दोनों, जिसमें यहाँ पे हमारी दो की लाइन होती है। तो इन दोनों में ही हम क्या करते हैं, इस वाले पार्ट को जो पी बन रहा होता है इसको हमारे राइट में होल्ड करते हैं, इसको भी राइट में और इसको भी राइट में। अब अगर ये हमारे बैक में बन रहा हो तो ये वाला तो बहुत ईजी है याद करना। इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस तरीके से करेंगे एस, ठीक है, उसके बाद करेंगे सेक्सी स्लेज, और स्लेज का जो लास्ट मूव होगा वो इस तरीके डबल एंड अप करेंगे और हो गया। और हाँ, मेरे से लास्ट वीडियो में किसी ने पूछा था कि एस मूव्स की FingerTricks बता दो, तो मैंने उन्हें जवाब दिया था कि नेक्स्ट वीडियोस में OLL सीरीज़ की अगर ये एस फिंगर ट्रिक आती है तो मैं आपको समझा दूंगा कि एस मूव हमें किस तरीके से करना है। तो देखो, हम क्या करते हैं, नॉर्मली जब एस मूव करते हैं ना तो हमारी फ्रंट लेयर ही मूव हो जाती है, तो इसको हम किस तरीके से बचा सकते हैं। आप थोड़ी सी क्यूब को जिस तरीके से पकड़ते हो ना उसको थोड़ा सा टाइट प्रेस करो, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं कि आपकी एस मूव भी ना टर्न हो पाए, थोड़ा सा प्रेस करो। फिर जब आप एस मूव करोगे ना तो आपकी सिर्फ एस मूव ही टर्न होगी, एफ मूव नहीं टर्न होगा। तो नॉर्मली लोगों के साथ क्या होता है, इस तरीके से टर्न हो जाता है दोनों लेयर्स, ठीक है। तो दोनों लेयर्स नहीं टर्न होंगे, आप थोड़ा सा जेंटली प्रेस करोगे इसको तो, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो एस, और इस फिंगर से आप कर सकते हो एस प्राइम। तो मैं क्या करना है, एस सेक्सी स्लेज, और स्लेज का लास्ट मूव इस तरीके से एंड अप करेंगे, हो गया। अब हम बढ़ते हैं इस केस पर। तो इस केस का एल्गोरिथम याद करने के लिए मुझे आपको ये वाला केस का एल्गोरिथम एक बार याद दिलाना पड़ेगा। आपको अगर याद हो ये एम केस में था, इसको हम इसी तरीके से होल्ड करते थे और उसके बाद हम कुछ ऐसा पार्ट लगाते थे कि हम पहले कोई चार मूव करेंगे ये, हमने जब ये चार मूव किए तो हमारे पास ये वाला केस सेटअप हो गया जो हमें सॉल्व करना आता था, जिसको हम ऐसे करते थे कि इसे मैच कर दिया, उसके बाद इसे मिला के यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। तो अगर आपको याद हो जब मैं आपको ये वाला केस याद करा रहा था तभी मैंने आपको बताया था कि इस केस को अच्छे से समझ लो क्योंकि ये जो है हमारे आगे हेल्प करने वाला है। तो अब वही टाइम आ चुका है। तो अगर आपको याद हो हमने स्टार्टिंग के चार मूव लगाए थे ना, उसके बाद जो हमें केस मिला था वो तो हमने सॉल्व कर लिया था। अब इसमें भी यही होगा, जो हमने इसमें केस सेटअप किया था ना चार मूव लगाने के बाद, इसमें भी वही केस सेटअप होगा, लेकिन जो स्टार्टिंग के चार मूव है ना वो डिफरेंट होंगे, ठीक है। तो देखो किस तरीके से होगा, हमने जो स्टार्टिंग के चार मूव लगाए थे वो ना लगा के अब हम ये तीन मूव लगाने वाले हैं। तो देखो हम ये तीन मूव किस तरीके से लगाएंगे, आप इस तरीके से याद कर सकते हो। हमें करना है आर प्राइम, यू प्राइम और एफ, ये हमने याद कर लिया, ठीक है। बस ये वाला पार्ट है जो आपको अपनी FingerTricks में डालना है। आर को आगे लाए, यू प्राइम और एफ। उसके बाद देखो हमारा ये वाला केस सेटअप हो गया, ये एक ब्लॉक और ये जो एफ ट्वेल्व पेयर यहाँ पे लगना है जो उसमें सेटअप हुआ था। इसको सॉल्व करते हैं हम पहले, उसके बाद इसको मैच करके इस तरीके से लगा देते हैं और हो गया। तो ये है इसका एल्गोरिदम। देखो याद करना कितना ईजी हो चुका है क्योंकि आपने पहले ही वो वाले केस को सॉल्व करने का तरीका सीखा हुआ है। तो इसके FingerTricks भी आप एक बार देख सकते हो, इस तरीके से R prime, U prime, F, और उसके बाद इस तरीके से होगा यू, इसको इधर लाके इस तरीके से होगा एफ प्राइम। तो जो स्पेशल जो FingerTricks थी, जैसे इस तरीके से पुश था और इस तरीके से पुश था, मैंने वो आपको बता दी हैं। आप फिंगर ट्रिक भी देख सकते हो और अब आप इसको बार बार एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching, bye.